अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। Trademark का लफ्ज़ किसने नहीं सुना, लेकिन आपने कभी गौर किया है Trademark से क्या मुराद है? अमूमन जब आप गौर करते हैं कि Trademark से क्या मुराद है तो आपके जहन में कोई लफ्ज़ी डेफिनेशन नहीं आती, आपके जहन में मुख्तलिफ़ Trademarks आते हैं। जैसे नाइकी का मशहूर निशान है, कोका कोला का वो वेवी सा जो निशान है वो। तो Trademark बेसिकली ये वर्ड्स हो सकते हैं, फ्रेजेस हो सकती हैं, जिंगल्स हो सकते हैं, कैरेक्टर्स हो सकते हैं या कोई ग्राफिक्स हो सकते हैं जो किसी ख़ास प्रोडक्ट या सर्विस को डिस्क्राइब या आइडेंटिफाई करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। Trademark जो हैं वो यूजुअली दस साल के लिए रजिस्टर होते हैं और फिर उसको दोबारा दस साल के लिए और फिर दोबारा दस साल के लिए रजिस्टर या रिन्यू कराया जा सकता है, बशर्ते कि वो Trademark इस्तेमाल में हो, उसके अंडर जो प्रोडक्ट या सर्विस है वो दी जा रही हो। अगर कोई शख्स या कोई कंपनी कोई Trademark रजिस्टर कराती है और उसके बाद वो कोई प्रोडक्ट या सर्विस नहीं देती, पैसिव या डॉर्मेंट हो जाती है, तो 10 साल बाद उसका Trademark रिन्यू नहीं होता, कोई और उसको उस Trademark को या उससे मिलते जुलते Trademark को जो है वो क्लेम कर सकता है। Trademark जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। साइकोलॉजिकली, विजुअली Trademark जो हैं वो एक तरह से इजी कर देते हैं आपको आपके काम को आइडेंटिफाई करने के हवाले से। पाकिस्तान में Trademark जो हैं वो दो तरह के हैं, एक Trademark फॉर गुड्स है और एक सर्विस मार्क फॉर सर्विसेज हैं। आप दोनों का फ़र्क समझ सकते हैं। Trademark फॉर गुड्स मीन्स जो टेंजिबल प्रोडक्ट्स हैं, जो चीज़ें बनाई जाती हैं, वो इक्विपमेंट हो सकता है, वो कोई बिल्डिंग हो सकती है, वो किसी किस्म का कोई मॉडल हो सकता है, उनका Trademark फॉर गुड्स होता है। जबकि जो सर्विसेज दी जाती हैं जैसे हेल्थ है, एजुकेशन है, म्यूज़िक है और इस तरह की एंटरटेनमेंट है, ये सर्विसेज हैं, इनके लिए सर्विस मार्क की टर्म यूज़ होती है। इनको जो चीज़ें या जो निशान या जो कैरेक्टर्स जो हैं वो आइडेंटिफाई करते हैं। Social Entrepreneurship के हवाले से Trademark जो है वो सिर्फ आइडेंटिफाई करने के लिए नहीं है कि आप कौन हैं, और कहाँ हैं, बल्कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए Trademark इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वो कन्वे करता है, वो कम्युनिकेट करता है कि आप माशरे में किस तरह बेहतरी ला रहे हैं या कंट्रीब्यूट किस तरह कर रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने कभी गौर किया हो, इस कोर्स के दौरान हम इतनी दफ़ा अशोका का ज़िक्र करते हैं, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका Trademark जो है वो अशोका ट्री है। ये एक दरख्त है जिसकी एक बड़ी अम्ब्रेला टाइप जो ऊपर से होता है और उसका पर्पस है अशोका के उस दरख्त को चुनने का अपने Trademark के तौर पे, क्योंकि अशोका जो है वो एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एंटरप्रेन्योर्स को, जो यंग इनोवेटिव एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनको अपने साए में लेके उनको ग्रो करती है, उनको फैसिलिटेट करती है। और वो नेटवर्किंग जो है, जैसे दरख्त की बहुत सारी शाखें होती हैं और हर शाख अपनी जगह एक पूरा सिस्टम होता है, बिल्कुल इसी तरह अशोका के तमाम मेंबर्स जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो एक पूरा सिस्टम, एक पूरा एंटरप्राइज जो है वो कन्वे कर रहे होते हैं। तो Social Entrepreneurship में Trademark की इम्पोर्टेंस जो है वो किसी भी तरह से बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप से कम नहीं है। Trademark कहने को एक सिंबल है या एक जिंगल है या एक कैरेक्टर है, लेकिन उसको क्रिएट करना जो है वो इतना आसान नहीं है। उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जो पूरा करनी होती हैं। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल्स तो नहीं है दुनिया में कहीं भी, लेकिन जो एक जनरल आप कह सकते हैं प्रिंसिपल्स, वो दो तीन प्रिंसिपल्स हैं उसमें। सबसे पहले आपके Trademark को जिस मुल्क में, जिस ज्यूरिसडिक्शन में आप उसको रजिस्टर कराना चाहते हैं, उसकी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक होना चाहिए। पाकिस्तान में आप कोई ऐसा सिंबल जो है वो Trademark के तौर पर यूज़ नहीं कर सकते जो इस्लाम की बेसिक टीचिंग्स के ख़िलाफ़ हो। तो आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन, ख़ास तौर पर अगर आप सोशल एंटरप्रेन्योर हैं, तो आप ऐसा कोई सिंबल, ऐसा कोई करेक्टर, ऐसा कोई म्यूज़िक या ऐसी कोई चीज़ एंथम यूज़ करना नहीं चाहेंगे जो हमारी कल्चरल रिलीजियस सेंसिटिविटीज़ के अगेंस्ट जाता हो। Trademark के हवाले से एक बात ये भी अहम है कि ये काइंड ऑफ यूनिवर्सल होता है, टाइम और स्पेस जो है उसमें लिमिटेड नहीं होता कि कुछ अरसे के बाद उसकी रेलेवेंस ख़त्म हो जाए, या जैसे जैसे आपका मिशन एक्सपेंड करता है सोशल एंटरप्रेन्योर्स का या ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करती है, सोशल वेंचर्स की ग्रोथ होती है, तो ऐसा ना हो कि वो दूसरे इलाकों में दूसरे लोगों के लिए कोई मानी ना रखता हो वो सिंबल या जो करेक्टर आप यूज़ कर रहे हैं। अगर ये दो तीन खसूसियात जो हैं उनको सामने रख कर आप Trademark सेलेक्ट करते हैं तो वो आपके एंटरप्राइज़ को आगे बढ़ाने में, उसको उसको माशरे में जो कंट्रीब्यूशन है उसको हाईलाइट करने में आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। Thank you.